आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि बैंक अल जजीरा का अगर आपके पास एप्लीकेशन है तो आपको कैसे एम पिन सेट करना है, क्योंकि आपको पता ही है कि बार बार पासवर्ड डालना पड़ता है, लॉगिन आईडी डालना पड़ता है, उसके बाद ओटीपी कोड आता है तभी आपका जो है बैंक अल जजीरा का एप्लीकेशन खुलता है। लेकिन एम पिन सेट कर लेते हैं तो आपको बार बार ओटीपी नहीं आएगा, आप जो एम पिन सेट किए रहेंगे वो डालेंगे और आपका जो है बैंक अल जजीरा में लॉगिन हो जाएंगे। तो देखिए आपको जो है बाजू में दिख रहा है एम पिन, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद forget M PIN, mobile M PIN लिखा हुआ उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं इसके बाद हम प्रोसेस पे क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, अगर आप ये एक बार सेट कर लेते हैं तो आपको बार बार सेट करना की ज़रूरी नहीं है। देखिए आपका लॉगिन आईडी या पासवर्ड डालना है, एक बार बस आपको लॉगिन होना है, ठीक है। यहाँ पे चलिए हम लॉगिन हो जाते हैं, अपना पासवर्ड और यूज़र आईडी जो है डाल देते हैं। डालने के बाद हम लॉगिन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करिएगा आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस जो है आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो है ये ओटीपी मांगेगा। जैसे कि आप बार बार लॉगिन करते हैं तो बार बार ओटीपी कोड आता है। अगर आप एमपी सेट कर लेंगे तो बार बार ये ओटीपी नहीं आएगा। चलिए हम ओटीपी जो है डाल देते हैं। फॉरगेट पे क्लिक करने के बाद और लॉगिन आईडी पासवर्ड डालने के ओटीपी डालने के बाद हमारे पास इस तरीके का एक ऑप्शन आ जाता है। तब आपको यहाँ पे जो है नंबर एक सेट कर लेना है। जब आप ये एप्लीकेशन खोलेंगे तो आपको पाँच या पाँच या छः अंक का जो है पाँच अंक का नंबर चॉइस कर लेना है। जब आप खोलेंगे तो पाँच अंक का नंबर ध्यान रहना चाहिए। तो मैं जैसे कि सैंपल के लिए आपको बता रहा हूँ, जैसे कि आप वन टू थ्री फोर फाइव डालेंगे तो इस तरीके से नहीं होएगा। वन टू थ्री फोर फाइव देख सकते हैं। जैसे कि आपको डिफरेंट नंबर डालना होगा, जैसे कि मैं सेवन फाइव जीरो सिक्स डाला हूँ तो आप ये डालेंगे तो हो जाता है। इसका टर्म्स एंड कंडीशन पे टिक करेंगे और प्रोसेस पे क्लिक करेंगे। इसके बाद कन्फर्म पे क्लिक करेंगे। कन्फर्म पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पे बता जा रहा है कि आपका एम पिन सेट हो चुका है। इसके बाद फिनिश पे क्लिक करेंगे। फिनिश पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे, होम पे क्लिक करेंगे। होम पे क्लिक करने के बाद हम लॉग आउट कर देते हैं। लॉग आउट करने के बाद हम लॉग आउट कर देते हैं और हम अब जी है एम पिन जो सेट किए थे सेवन फाइव जीरो सिक्स, ये हम डालते हैं अभी सेवन फाइव जीरो सिक्स फोर, ठीक है, सेवन फाइव जीरो सिक्स फोर, पाँच वो नंबर है ना। तो देखिए हमारा जो है एम पिन काम करने लग गया। मतलब कि अब हम जो है जितने बार लॉग आउट करेंगे बस एम पिन डालेंगे और हमारा एप्ली फिर से लॉग आउट करते हैं। देख सकते हैं लॉग आउट किए हैं, फिर एम पिन पे गए हैं, सेवन फाइव जीरो सिक्स फोर डाले हैं। देखिए हमारा जो एप्लीकेशन खुल चुका है। तो एम पिन आप इस तरीके से जो है सेट कर सकते हैं डिफरेंट, मतलब कि डबल टू या डबल वन या फिर वन टू थ्री नहीं होना चाहिए। इस तरीके से जैसे मैं सेट किया वैसे सेट कर सकते हैं।